हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम इस वीडियो में देखेंगे how to dispatch an action from our React application to the Redux store. जी हाँ गाइस, तो वीडियो बहुत ही ऑसम होता जा रहा है गाइस, डे बाय डे और इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। क्यों? क्योंकि हमने पूरा Redux देखा, Redux को React से कनेक्ट की, हमने ये देखा कि Redux store का डेटा अगर एक्सेस करना हो तो मैं React एप्लीकेशन में कैसे कर सकता हूँ। आज हमें ये देखना है कि अब मैं अगर यहाँ पे कुछ भी डेटा लिखूँ एंड then add task पे क्लिक करूँ तो वो डेटा कैसे ऐड हो। देखो क्योंकि यहाँ पे तो हो रहा है बाय मैंगो, देखो डेटा ऐड हो जा रहा है, बट अब यहाँ पे कैसे होगा। एंड साथ ही साथ अगर मैं किसी डिलीट पे क्लिक करूँ तो डिलीट कैसे होगा इन our React application में, जो भी मैं करूँ Redux store को वो कैसे अपडेट करेगा, वो आज इस वीडियो में हम कंप्लीट देखने वाले। तो गाइस बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है, तो आप एकदम आराम से रिलैक्स होकर बैठ जाइए। देखो बहुत ईजी है, हाँ बाय the way मैं पहले बोल देता हूँ। सो गाइस अगर आपको एक्शन को डिस्पैच करना है from your React application, then we have one method, basically not method, it's a hook, and that is your useDispatch hook to dispatch actions from a React component. React component में अब आप useDispatch hook की मदद से एक्शन को डिस्पैच कर सकते हो। ठीक है, अब हम इसको हम जल्दी से देख लेते हैं। देखो मैं यहाँ पे चलता हूँ, जैसे we have a use selector, we have a useDispatch also. अब यहाँ पे मैं चलूँगा, ठीक है, so const dispatch from our useDispatch hook and this is it, simple. यहाँ पे ऐसा कुछ आपको डेटा पास करना एंड ऑल ऐसा कुछ भी नहीं था। ठीक है, अब we need a form, right, we have already form over here. अब यूजर इनपुट में लिख रहा है ना, तो वो सबसे पहले वो डेटा मुझे चाहिए, तो ऑब्वियसली उसके लिए तो क्या ही करेंगे, अब उसके लिए तो हमारे पास वही स्टेट ही है। And let's go with the task and set task. So let's go with use state, ठीक है, एंड uh, फिलहाल मैं एम्प्टी रख देता हूँ। सो, यहाँ पे चलते हैं, we have a value, value में आ जाएगा task, then we have on change method, ठीक है, जिसमें मैं क्या करूँगा गाइस, मैं फैट एरो फंक्शन यूज़ कर रहा हूँ डायरेक्टली ओवर हियर। मैं इवेंट ऑब्जेक्ट को एक्सेस कर रहा हूँ, मैं ये बोलूँगा कि मेरा जो भी सेट टास्क होगा उसमें event dot target dot value, this is it. So guys ये जो पर्टिकुलर पार्ट है ये ऑलरेडी हमारा जो React वर्जन 19 की सीरीज है वहाँ पे मैं बहुत इन डेप्थ में मैं आपको बता चुका हूँ। एंड ऑल्सो ये भी मैंने आपको बताया था कंट्रोल्ड वर्सेस अनकंट्रोल्ड कंपोनेंट। फिलहाल right now we are dealing with controlled component क्योंकि हम हुक्स के साथ खेल रहे हैं, राइट। सो अब जब भी यूजर कुछ भी लिखेगा तो द मोमेंट वो एक की भी अगर प्रेस करता है तो मैं सेट टास्क में मैं वैल्यू को टेस्ट आई मीन सेट कर रहा हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, मुझे डेटा मिल चुका है। सो, आप कहने का मतलब है कि इस टास्क के अंदर यूजर ने क्या टाइप किया वो डेटा मेरे मुझे मिल चुका है। अगर आप इसको रिलेट करना चाहोगे ओवर here, तो जब भी हम कोई भी टास्क को ऐड कर रहे थे हम मैनुअली डेटा टाइप कर रहे थे, बट अब मुझे वो डेटा मिल चुका है कि यूज़र ने क्या टाइप की, तो मुझे इस पर्टिकुलर फंक्शन को खाली डिस्पैच करना है।
इस एक्शन को बेसिकली डिस्पैच करना है, ठीक है। आप ध्यान से देखिएगा कैसे करेंगे, बहुत ही ज़्यादा ईजी है। आ, अब जब भी कोई इस फॉर्म को करेगा सबमिट या बटन पे करेगा क्लिक, तो जब भी आप बटन क्रिएट आई मीन जब भी आप फॉर्म के साथ डील करते हो, चाहे आप बटन पे ऑन सबमिट लिखो, है ना, या तो आप फॉर्म पे ऑन सबमिट फॉर्म आप लिख दो इस तरीके से। Let's go with handle form and then we have this submit, ठीक है। इसको मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, ठीक है, हैंडल फॉर्म सबमिट, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ so const handle form submit. And जब भी आप फॉर्म को फर्स्ट टाइम अगर you know submit करते हो तो गाइस एक डिफॉल्ट बिहेवियर है उनका कि पेज को रिफ्रेश करता है। So we need to prevent that default behaviour, so prevent default, ठीक है। एंड then अब मुझे क्या करना है गाइस, मुझे कुछ नहीं करना है, जब भी कोई इस पर क्लिक करेगा मुझे इस एक्शन को डिस्पैच करना है, ठीक है। तो मेरे पास डिस्पैच तो है ही, तो ये जहाँ पहले मैं कुछ ये कर रहा था इसी को ही कॉपी करूँगा, यहाँ पे आके मैं पेस्ट कर दूंगा। नाउ इंस्टेड ऑफ स्टोर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ रिटर्न, एंड डायरेक्टली मैं डिस्पैच, डायरेक्टली मैं डिस्पैच, देखो ना we have this dispatch, and ये जो add task है उसको मैं कॉल कर रहा हूँ, एंड जो ये डिफ़ॉल्ट मैनुअल डेटा जो मैं पास कर रहा था, मैं यहाँ पे ये वाला जो डेटा है वो इसको पास कर दे रहा हूँ इस तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो add task वाला जो ये एक्शन क्रिएटर है, ये जो फंक्शन है, ये कहाँ से मुझे मिलेगा? तो वापस आप यहाँ पे आइए, जब आपने एक्शन क्रिएटर्स क्रिएट की थी ओवर here, तो अब आपको क्या करना है, इनको एक्सपोर्ट कर दीजिए, आपको इसको भी एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं एक्सपोर्ट कर दे रहा हूँ, तो add task and then delete task. जब भी कोई इस फंक्शन को कॉल कर रहा है तो एक डेटा हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो जब मैं इसको कॉल कर रहा हूँ तो डेटा मैंने पास कर दिया ना, सिंपल, राइट। अब आपको मज़ा आ रहा होगा धीरे धीरे कैसे पूरा जो स्ट्रिंग से एक, एक साथ तो कनेक्ट हो रहे, राइट। अब ये जो add task है, control and then space, and मैंने कर ली import over over here add task, इस तरीके से मैंने इंपोर्ट कर ली, ठीक है। आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया, मेरा काम खत्म, इतना ही करना है। जब भी कोई इस पर क्लिक करेगा मुझे एक्शन को कॉल करना था, बेसिकली हमें डिस्पैच फंक्शन को कॉल करना था, तो डिस्पैच एंड वो फंक्शन मैंने कॉल की, क्या करना है मुझे add task करना है एंड डेटा मैंने पास कर दी, खत्म, मेरा काम खत्म। ध्यान से देखना, अब मैं यहाँ चलता हूँ, दिस इज आवर्स, मैं लिख देता हूँ बाय ग्रेप्स, ठीक है, एंटर हिट करूंगा एंड बूम गाइस, सी देखो बाय ग्रेप्स, क्योंकि हम जो फंक्शनैलिटी थी वो तो हम ऑलरेडी पहले ही बना चुके थे, बट अब मैं खुद से कर रहा हूँ। एंड एक और चीज़ देखो, डेटा ना एज इट इज़ है यहाँ पे, तो आ, एक काम करेंगे, आ, ये जो सेट टास्क है इसको मैं एम्प्टी कर दूंगा, बट अब मैं रिटर्न के बाद तो कुछ कर नहीं सकता, तो मैं यहाँ पे रिटर्न कर दूंगा इस तरीके से। तो मैंने पहले प्रिवेंट डिफॉल्ट की, डिस्पैच किया एक्शन को, एंड देन उसको मैंने खाली भी कर दी, ठीक है। अब मैं अगर यहाँ चलता हूँ, अब इसको आ, Buy orange and then enter hit करता हूँ, देखो ऑरेंज भी ऐड हो गया एंड वो वहाँ से चला गया। अब मुझे डिलीट बटन के साथ खेलना है। It's super easy, believe me, कुछ नहीं करना है। डिलीट देखो मैंने already on click handle task delete and यहाँ पे मैंने ये जो मेरा इंडेक्स नंबर है, बेसिकली ये इंडेक्स नंबर वो मैंने पास कर दी, ठीक है। अब कुछ नहीं करना है, ध्यान से देखना, कुछ नहीं करना है क्योंकि जो था वो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। अब तो खाली एक फॉर्मेलिटी आप समझ लो कि हम फॉर्मेलिटी कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। कैसे, कॉन्स्ट हैंडल डिलीट इस तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पे हम एक एक्सपेक्ट कर रहे हैं आईडी, क्योंकि मैं वहाँ पे आईडी दे ही रहा हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे कुछ नहीं करूँगा, return we have a dispatch. मुझे यहाँ पे किस एक्शन को कॉल करना है, delete task. वो क्या है, ये वाला फंक्शन के अंदर है delete task. So delete task and यहाँ पे ये मैंने आईडी पास कर दी, ये इसको मैंने ऑलरेडी एक्सपोर्ट की थी अभी थोड़ी देर पहले, एंड ख़त्म ख़त्म, इतना ही है। सो, आपके मन में आ रहा होगा यार जब हम React एप्लीकेशन के साथ जाएंगे वहाँ पे यूज़र डेटा लिखेगा, फिर उसको एंटर करेगा, फिर वो डेटा मुझे दिखाना है, फिर डिलीट पे जब क्लिक होगा तो कैसे हो रहा होगा, बट कुछ भी नहीं था। जस्ट यहाँ पे आप जो स्टोर डॉट डिस्पैच मैनुअली करके जो डेटा खुद का लिख के दे रहे थे, मैंने जस्ट अब अब उसको थोड़ा सा मॉडर्न कर दिया है, जहाँ पे एक्शन क्रिएटर कितना ईजी काम कर रहा है ना। जस्ट देखो ना, आपको डिस्पैच ही तो कॉल करना है। जब भी आप डिस्पैच मेथड को कॉल करते हो it will always trigger your action method या action object of your reducer function, ठीक है। तो डिस्पैच में आपने बोला delete task, तो इसने delete task देखा, कहाँ है delete task, इसने देखा delete task, ओके ये एक फंक्शन है delete task, अच्छा टाइप है यहाँ पे delete task, तो फिर वो अब यहाँ जाएगा, अच्छा ये delete task, अच्छा मुझे डिलीट करना है, डिलीट करेगा एंड अपडेट करके हमें डेटा दे देगा। मेरा काम खत्म हो गया हमारा। देखो सो दिस इज आवर्स, ठीक है। बाय ऑरेंज मैं add task कर रहा हूँ एंड मैं मैंगो डिलीट कर रहा हूँ, बनाना डिलीट कर रहा हूँ एंड मेरा काम हो गया, राइट। अब मैं इसको रिफ्रेश करूँगा ना तो मेरा ऑरेंज चला जाएगा एंड बाकी के डेटा वापस आ जाएंगे, क्योंकि ये तो नो मैटर what मैंने मेरे स्टोर पे बाय डिफ़ॉल्ट रखा हुआ है ना, स्टोर्स पे मैंने बाय डिफ़ॉल्ट ये तीन डेटा तो ऑलरेडी रखे हुए हैं, ताकि गाइस मैं कुछ तो दिखा सकूँ वहाँ पे। एंड बाकी तो हम ये कोई लोकल स्टोरेज या इधर उधर में कहीं स्टोर तो कर नहीं रहा हूँ, बट हाँ जो फंक्शनैलिटी थी Redux की मदद से मैंने कंप्लीट आपको बता दी। एंड ये था आपका ओल्ड तरीका जिसके थ्रू आप कर सकते थे। अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप मिडिलवेयर्स का यूज़ कर सकते हो, एपीआई को डेटा को गेट कर सकते हो। देन मैं आपको ये दिखाऊंगा कि कैसे आप Redux टूल किट की मदद से यही सेम एप्लीकेशन को आप क्रिएट कर सकते हो। सो आई होप गाइस आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। अब आप ये तो बिल्कुल भी मत सोचना कि जब आप Redux टूल किट में जाओगे पूरा चेंज होगा, कुछ नहीं होने वाला। थोड़ा बहुत जो लेंदी कोड हमने लिखा उसको हम थोड़ा शॉर्ट कर सकते हैं, बट बाकी सब काइंड ऑफ सिमिलर ही होने वाला है। बट मैं आशा करता हूँ गाइस आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। एंड फाइनली देखो आप Redux Redux बोल रहे थे, एंड Redux की मदद से हमने टू डू एप्लीकेशन भी बना ली। तो गाइस आपको ये वीडियो कैसा लगा let me know in the comment section. Throughout this series आपको कैसा फील हो रहा है कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ भर भर के share. Now our next target is seven lakh subscriber and अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं आपको कल की वीडियो में। Till then guys thank you so much, take care.